दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम महार जाति के बारे में बात करने वाले हैं। महार जाति की जनसंख्या, महार जाति की उपजातियां या उपनाम एवं महार जाति किस राज्य में कितनी है और महिला, पुरुष एवं ग्रामीण शहरी की जनसंख्या, इन सारी जानकारियों को इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, आप लोगों का प्यार जो हमें महार जाति का इतिहास में मिल रहा है दोस्तों, उसके लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। और दोस्तों, हम आगे भी महार जाति को लेकर और वीडियो लाते रहेंगे, महार जाति की गोत्र आदि। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। नमस्कार दोस्तों, मैं boseajey स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का boseajey चैनल में। मैं आपको बता दूं, भारत में महार जाति की सबसे अधिक जनसंख्या महाराष्ट्र में पाई जाती है एवं सबसे कम जनसंख्या मेघालय। नंबर एक, आसाम। यहाँ पर महार को महरा कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या एक हजार आठ सौ बाईस है, जिनमें पुरुष एक हजार बीस एवं महिलाएं आठ सौ दो हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो एक हजार दो सौ उनसाठ ग्रामीण हैं, वहीं शहरी पाँच सौ तिरसठ। नंबर दो, आंध्र प्रदेश, महार कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ की कुल जनसंख्या छत्तीस हजार दो सौ अड़तीस है, जिनमें पुरुष अठारह हजार तीन सौ तेरह, वहीं महिलाएं सत्रह हजार नौ सौ पच्चीस हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण छब्बीस हजार छह सौ दो हैं, वहीं शहरी नौ हजार छह सौ छत्तीस। नंबर तीन, छत्तीसगढ़। यहाँ पर महार, मेहरा और मेहर कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ की कुल जनसंख्या दो लाख पैतालीस हजार दो सौ बीस है, जिनमें पुरुष एक लाख इक्कीस हजार पाँच सौ सत्रह, वही महिलाएं एक लाख तेईस हजार सात सौ तीन हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्कीस, वहीं शहरी एक लाख दस हजार निन्यानवे है। नंबर चार, दमन एंड दीव, महार कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ की जनसंख्या मात्र एक सौ दस है, जिनमें पुरुष सत्तर एवं महिलाएं चालीस हैं। दोस्तों, यहाँ पर सभी शहरी निवासी हैं। नंबर पाँच, पश्चिम बंगाल। यहाँ पर महार कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या चौंतीस हजार सात सौ तिरानवे है, जिनमें पुरुष सत्रह हजार छह सौ बहत्तर, वही महिलाएं सत्रह हजार एक सौ इक्कीस हैं। बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण उनतीस हजार पाँच सौ बहत्तर, वहीं शहरी पाँच हजार दो सौ इक्कीस हैं।
नंबर छः, राजस्थान। दोस्तों, राजस्थान में महार, तराल, ढेगू, मेगू इत्यादि नामों से जाना जाता है। दोस्तों, यहाँ की कुल जनसंख्या 1980 है, जिनमें पुरुष एक हजार सत्तावन, महिलाएं नौ सौ तेईस हैं। बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण 815, वहीं शहरी एक हजार एक सौ पैंसठ है। नंबर सात, उड़ीसा। यहाँ पर महार को मेहरा और महार कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ की कुल जनसंख्या इक्कीस हजार तीन सौ चार है, जिनमें पुरुष दस हजार सात सौ तेरह, वही महिलाएं दस हजार पाँच सौ इक्यानवे है। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण उन्नीस हजार चार सौ अड़तालीस एवं शहरी एक हजार आठ सौ छप्पन है। नंबर आठ, कर्नाटक। दोस्तों, यहाँ पर महार, तराल, डेगू मेगू कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या छाछठ हजार अड़सठ है, जिनमें पुरुष तैतीस हजार बानवे एवं महिलाएं बत्तीस हजार नौ सौ छिहत्तर हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो इक्यावन हजार दो सौ छाछठ ग्रामीण एवं शहरी चौदह हजार आठ सौ दो है। नंबर नौ, मध्य प्रदेश। दोस्तों, मध्य प्रदेश में महार, मेहरा, मेहर या महारा कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या आठ लाख उन्नीस हजार चार सौ सोलह है, जिनमें पुरुष चार लाख उन्नीस हजार पाँच सौ तिरानवे, वही महिलाएं तीन लाख निन्यानवे हजार आठ सौ तेईस हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण पाँच लाख उनसठ हजार एक सौ सत्ताईस है, वहीं शहरी दो लाख साठ हजार दो सौ उनबे हैं। नंबर दस, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में महार, मेहरा, तराल, डेगू, मेगू कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या अस्सी लाख छह हजार साठ है, जिनमें पुरुष चालीस लाख सत्तर हजार दो सौ तीस, वही महिलाएं उनचालीस लाख पैंतीस हजार आठ सौ तीस हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण सैतालीस लाख चौसठ हजार एक सौ चौहत्तर है, वही शहरी बत्तीस लाख इकतालीस हजार आठ सौ छियासी हैं। नंबर ग्यारह, गुजरात। यहाँ पर महार, तराल, डेगू, मेगू कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या अट्ठाईस हजार चार सौ सत्रह है, जिनमें पुरुष चौदह हजार छह सौ तिरसठ, वही महिलाएं तेरह हजार सात सौ चौपन हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो चार हजार छह ग्रामीण हैं, वहीं शहरी चौबीस हजार चार सौ ग्यारह है। नंबर बारह, गोवा। यहाँ पर महार कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या बारह हजार आठ सौ अठारह है, जिनमें पुरुष छह हजार दो सौ अठहत्तर हैं, वहीं महिलाएं छह हजार पाँच सौ चालीस। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण पाँच हजार नौ सौ पाँच हैं, वहीं शहरी छः हजार नौ सौ तेरह हैं। नंबर तेरह, दादर नगर हवेली। यहाँ पर महार कहा जाता है। यहाँ की कुल जनसंख्या 224 है, जिनमें पुरुष मात्र 122 एवं महिलाएं 102 हैं। अगर बात की जाए ग्रामीण और शहरी की तो ग्रामीण 23 एवं शहरी 201 हैं। दोस्तों, महार जाति भारत में अन्य कई राज्यों में बसी हुई है, लेकिन उसका आंकड़ा हमें प्राप्त नहीं हो पाया, जिसके कारण हम कुछ ही राज्यों के बारे में बता पाए हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल boseajey को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।